class 9 विषय हिंदी, पाठ 16 yamraj ki disha के प्रश्नोत्तर। प्रश्न नंबर एक, कवि को दक्षिण दिशा पहचानने में कभी मुश्किल क्यों नहीं हुई? उत्तर, कवि को माँ ने बताया था कि दक्षिण दिशा में यमराज का घर होता है। इस दिशा में पैर करके कभी नहीं सोना चाहिए, नहीं तो यमराज रुष्ट होते हैं। उन्होंने इसका जीवन भर पालन किया, इस कारण उन्हें दक्षिण दिशा को पहचानने में कभी मुश्किल नहीं हुई। प्रश्न नंबर दो, कवि ने ऐसा क्यों कहा कि दक्षिण को लांघ लेना संभव नहीं था? उत्तर, बचपन से ही उनके मन में यह अवधारणा बन गई थी कि दक्षिण दिशा की ओर पैर करके सोने से मृत्यु की प्राप्ति होती है। मृत्यु के भय से कवि का मन आजीवन आशंकित रहा। इसी कारणवश दक्षिण दिशा को लांघना कवि के लिए संभव नहीं था। प्रश्न नंबर तीन, कवि के अनुसार आज हर दिशा दक्षिण दिशा क्यों हो गई है? उत्तर, दक्षिण दिशा का आशय मृत्यु की दिशा से है, परंतु आज मनुष्य का जीवन कहीं सुरक्षित नहीं है। चारों ओर असंतोष, हिंसा और विध्वंसक ताकतें फैली हुई हैं। विज्ञान ने समाज को प्रगतिशील बनाया है, साथ ही कई विध्वंसक हथियारों, हिंसा और आतंक इतना फैल चुका है कि अब मौत की एक दिशा नहीं है, बल्कि संसार के हर एक कोने में मौत अपना डेरा जमाए बैठी है। कवि सभ्यता के विकास की इसी खतरनाक दिशा के कारण कह रहा है कि आज हर दिशा दक्षिण दिशा बन गई है। प्रश्न नंबर चार, भाव स्पष्ट कीजिए। सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान महल हैं और वे सभी में एक साथ अपनी दहकती आंखों सहित विराजते हैं। उत्तर, प्रस्तुत पंक्तियों का भाव ये है कि आज सामान्य जनमानस कहीं पर भी सुरक्षित नहीं है। आतंक तथा हिंसा ने यमराज के रूप में आज संपूर्ण सृष्टि पर अपना कब्जा कर लिया है। आज के इस समय में यमराज का चेहरा भी बदल गया है और सभी जगह विराजमान भी है।
प्रश्न नंबर छह। कभी कभी उचित अनुचित निर्णय के पीछे ईश्वर का भय दिखाना आवश्यक हो जाता है, इसके क्या कारण हो सकते हैं? उत्तर कभी कभी उचित अनुचित निर्णय के पीछे ईश्वर का भय दिखाना आवश्यक हो जाता है ताकि हमारी ईश्वर में आस्था बनी रहे, हम बुराइयों और अनैतिक कृत्यों से दूर रहे, मर्यादित जीवन जिए।